Hello guys, तो कैसे हैं आप सभी लोग। मैं Vipul Tongar फिर से आपका स्वागत करता हूं एक नई वीडियो के साथ। दोस्तों ये social pharmacy की unit third D pharma first year का टॉपिक है, जिसको हम बोलते हैं nutrition एंड health, कि क्या होता है nutrition, क्या होता है health और क्या इसके इम्पैक्ट पड़ सकते हैं किसी इंसान के ऊपर, है ना। इसी में हम साथ के साथ बात करेंगे क्या विटामिन्स होते हैं, प्रोटीन्स का क्या काम होता है, फैटी एसिड्स क्या होते हैं, क्या क्यों हमें इनकी ज़रूरत पड़ती है, balance diet क्या होता है, ये सारी चीज़ों का हम क्या करेंगे इसके अंदर पढ़ेंगे इन चीज़ों को कि क्या होते हैं और समझने की कोशिश करेंगे। ठीक है, तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। सबसे पहले हम बात करते हैं कि nutrition क्या होता है, है ना, कि भाई nutrition होता क्या है, क्यों हमें एक balanced diet चाहिए। तो सबसे पहले शुरू करते हैं nutrition. तो हम बोल सकते हैं nutrition क्या है, एक सप्लाई है फूड जो कि एक ऑर्गेनिज्म के थ्रू रिक्वायर हो सेल्स को जिंदा रखने के लिए, है ना। कि भाई हर एक बॉडी जो लिविंग ऑर्गेनिज्म है उसको क्या चाहिए, तीन ही तो चीज़ें चाहिए, रोटी कपड़ा और मकान, है ना। <laughs> तो ये मजाक था, रोटी कपड़ा और मकान का मतलब मेरा क्या है कि एक ऑर्गेनिज्म किस तरीके से अपने आप को सर्वाइव कर सकता है। भाई ऑर्गेनिज्म को अगर सर्वाइव करना है तो सबसे पहले जो हमारी फंक्शनल यूनिट होती है जिसको हम बोल देते हैं सेल, सबसे पहले क्या करना होगा, सेल्स को रेगुलरली क्या करना होगा, ग्रो करना होगा। तो उस ग्रोथ के लिए हमें क्या चाहिए होता है, nutrition, मतलब फूड की सप्लाई चाहिए होती है। तो साइंस में या मैं बोल सकता हूँ ह्यूमन मेडिसिन या nutrition जो है एक साइंस है, प्रैक्टिस है कंज्यूम करने की फूड पार्टिकल्स को। अगर मैं पर्टिकुलर डेफिनेशन की बात करूं तो nutrition is the study of nutrients of food, how the body uses and relationship between diet, health and disease. तो तीनों चीज़ें जो मैंने अभी बोला कि रोटी कपड़ा और मकान, है ना, तो डाइट हो गया हमारा क्या, रोटी, है ना। disease क्या हो गई, कपड़ा, मतलब कि अगर मकान के अंदर कोई बाहर से एंटर हो जाए तो उसको हमने बोल दिया disease. ठीक है जी, जैसे मैं कह दूं जी कोई मेहमान आ गया, अनचाहा मेहमान, तो उसको आप क्या बोल दोगे कि कब जाएगा, है ना। तो एक बीमारी ही तो है कि ये क्या बीमारी आ गई। तो इसी चीज़ के अंदर हम पढ़ेंगे भाई कि nutrition के कितने तरीके होते हैं, क्या-क्या इसके टाइप्स होते हैं। तो चलिए पहले बात करते हैं हम जो डेफिनेशन मैंने अभी बताई है उसके साथ साथ में हम बोल सकते हैं कि nutrition is the combination of processes by which the living organism receive and uses the food material necessary for the growth, maintenance of function and repair of the component part. कि भाई कोई सेल है, है ना, जैसा आपने पढ़ा ही होगा ट्वेल्थ क्लास के अंदर भी कि एक सेल होती है, उसके अंदर न्यूक्लियस होता है, सेल मेम्ब्रेन होती है, प्लाज्मा मेम्ब्रेन होती है और बहुत सारे सेल ऑर्गेनलीज होते हैं, जैसे माइटोकॉन्ड्रिया हो गया, गोल्जी कॉम्प्लेक्स हो गया, है ना, एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम हो गया, है ना। तो जो nutrition है वो कॉम्बिनेशन प्रोसेस है जिसके अंदर लिविंग ऑर्गेनिज्म रिसीव करता है, यूज करता है फूड मटेरियल को, इसके साथ साथ में क्या करता है कि ग्रोथ कराता है, मेंटेन करता है फंक्शंस को, रिपेयर करता है कंपोनेंट पार्ट को।
जैसे मैं कहने लगूं कि हमारे बॉडी के अंदर लाखों करोड़ों सेल्स बनती हैं डेली, पता ही है सभी को, और वो जाकर के डेली के डेली इतनी ही सेल्स क्या हो जाती हैं, मर भी जाती हैं, है ना, स्प्लीन के अंदर जाकर के वो ख़त्म भी हो जाती हैं। तो इस सब चीज़ों को करना, रिप्रोडक्शन करना, रिपेयर करना, मेंटेन करना हर एक बॉडी के फंक्शन को और हमारी बॉडी को ग्रो कराने के लिए हमें क्या नेसेसरी है, nutrition. तो nutrition समझ में आया कि nutrition कुछ नहीं है, कॉम्बिनेशन है प्रोसेस का, जिसके अंदर हमारी बॉडी जितना भी हमारे फूड पार्टिकल है उनको यूटिलाइज करती है, उसके बदले क्या करती है, बॉडी को ग्रोथ कराती है, मेंटेन कर, मेंटेनेंस करती है, है ना, और साथ के साथ में रिपेयर करती है। तो चलिए अब आगे चलते हैं। इसके बाद में ऑब्जेक्टिव ऑफ nutrition, जैसा मैं बता चुका हूँ पहले ही कि एक तो ये फिजिकल और मेंटल डेवलपमेंट कराती है ह्यूमन बीइंग का। ह्यूमन बीइंग क्या, कोई भी लिविंग ऑर्गेनिज्म है उसका फिजिकल और मेंटल डेवलपमेंट कराती है। बिल्डिंग और रिपेयरिंग करती है टिश्यूज़ को, जो डैमेज्ड सेल हैं, इन्फेक्शन से या इंजरी हो चुकी है उन सेल्स में, उनको क्या करती है, रिपेयर करती है। एनर्जी देती है कि हम कोई भी काम कर सकें, उसके लिए हमें क्या प्रोवाइड कराती है, एनर्जी। अब बॉडी के अंदर जो एनर्जी प्रोवाइड कराती है वो किसकी फॉर्म में होती है, in the form of ATP या एडीपी, एडिनोसिन ट्राइफॉस्फेट या एडिनोसिन डाइफॉस्फेट, इसकी फॉर्म में एनर्जी हमें मिलती है। और क्या करती है कि जितने इन्फेक्शन होते हैं, डिफिशियंसी डिसऑर्डर्स होते हैं, उन सबसे क्या करता है, nutrition की वजह से हम प्रोटेक्ट होते हैं। इसके बाद में क्लासिफिकेशन से पहले मैं बताना चाहूँगा कि न्यूट्रिएंट, nutrition के अंदर ही होता है हमारा न्यूट्रिएंट, है ना। तो न्यूट्रिएंट क्या होता है पहले उसके बारे में थोड़ी सी बात कर लेते हैं। तो न्यूट्रिएंट जो है सोर्स है नरिशमेंट का, component of food for instance, है ना, कि हमारी बॉडी के अंदर नरिशमेंट करने के लिए, रिपेयर करने के लिए जो अलग-अलग चीज़ें चाहिए होती हैं उनको हम बोल देते हैं न्यूट्रिएंट। जैसे एक मैं छोटी सी बात करूं जिंक, है ना, तो जिंक हमारी बॉडी के अंदर जितने भी हमारे जख्म हैं उनको हील करने में हेल्प करता है, मेल हार्मोन का प्रोडक्शन कराता है, इसके साथ साथ में डेवलपमेंट करता है हमारे रिप्रोडक्टिव ऑर्गन का, फॉस्फोरस के मेटाबॉलिज्म में भी काम आता है जिंक, और प्रोटीन सिंथेसिस के लिए भी यूज़ होता है। ऐसे ही अगर मैं आयरन की बात कर दूँ तो ये क्या करता है, एनीमिया होने से बचाता है, इम्पेयर्ड इम्यूनिटी को क्या करता है, होने से बचाता है। तो इसी तरीके से हर एक न्यूट्रिएंट का अलग-अलग जो है हमारा क्या हो सकता है, वर्किंग हो सकती है। तो इन्हीं को हम बोलते हैं न्यूट्रिएंट। ये न्यूट्रिएंट हमारे कई तरीके के होते हैं, जैसे मैक्रो न्यूट्रिएंट, माइक्रो न्यूट्रिएंट। तो इन सभी चीज़ों को हम आगे पढ़ेंगे। तो क्लासिफिकेशन ऑफ फूड की बात करें तो दो तरीके से क्लासीफाई होता है। एक तो होता है प्लांट ओरिजिनेटेड, मतलब जो फूड हमें प्लांट से मिलता हो। एक होता है एनिमल ओरिजिनेटेड, कि हमें कुछ फूड ऐसे भी तो होते हैं जैसे मीट हो गया, मछली हो गया, अंडे हो गया, है ना, दूध हो गया, तो ये सारी चीज़ें हमें एनिमल से मिलती है, तो उनको हमने एनिमल ओरिजिनेटेड बोल दिया।
उसके बाद में classification on based of chemicals की बात करते हैं, जैसे कार्बोहाइड्रेट हो गया, प्रोटीन हो गया, फैट हो गया, विटामिन्स हो गया, मिनरल्स हो गया, ये सब क्या हमारे केमिकल्स के बेस पर जो है फूड न्यूट्रिएंट्स है। इसके बाद है classification of food by predominant function, कि कुछ ऐसे फूड होते हैं जो एनर्जी सप्लाई करते हैं, कुछ ऐसे होते हैं जो बॉडी बिल्डिंग का काम करते हैं, कुछ ऐसे होते हैं जो रिपेयर और मेंटेनेंस का काम करते हैं। जैसे अगर मैं एनर्जी सप्लाइंग फूड की बात करूँ तो सीरल्स हो गया, शुगर हो गया, रूट हो गया, है ना, ट्यूबर्स हो गया, फैट हो गया, ऑयल हो गया, ये सब किसमें एनर्जी सप्लाई में। बॉडी बिल्डिंग के अंदर मिल्क हो गया, मीट हो गया, पॉल्यूट्री हो गया, एग हो गया, फिश, पल्सेस और ग्राउंडनट, ये सब किसमें काम आते हैं बॉडी बिल्डिंग में। रिपेयरिंग और मेंटेनेंस के लिए हमारे फल, सब्जी, दूध, ये सब किसमें आते हैं रिपेयरिंग के लिए। इसके बाद क्लासिफिकेशन सोर्सेज के हिसाब से देखते हैं कि भाई सीरल्स हो गया, मिलेट्स हो गया, ये कहाँ से मिलते हैं हमें, लेग्यूम्स हो गया, ग्रीन वेजिटेबल हो गया, फ्रूट हो गया, मीट, मछली, एग, मिल्क, ये सब हो गए, है ना। इसके साथ में फैट और ऑयल कहाँ से मिलता है हमें, कौन से ऐसे और, अ, मतलब कौन से ऐसे चीज़ें हैं जिनसे हमें ऑयल सीड मिलते हों, नट्स मिलते हों, शुगर या जिगरी, इसको जैगरी कर लेना है ना, कॉन्डिमेंट्स क्या होता है, है ना, और स्पाइसेस क्या होते हैं। इसी तरीके से हम इनको क्लासीफाई कर सकते हैं, जो कि इतना खास इंपॉर्टेंट नहीं है। इसके बाद मेन है जो क्वेश्चन बनता भी है, न्यूट्रिएंट क्या होते हैं, तो ऑर्गेनिक और inorganic complex contain in a food are called nutrient. कि किसी भी फूड के अंदर जो ऑर्गेनिक और इनऑर्गेनिक जो हमारे पार्टिकल्स जो होते हैं उनको हम क्या बोल देते हैं, न्यूट्रिएंट बोल देते हैं। यूजफुल केमिकल सब्सटेंस जो कि हमारे फूड से ड्राइव किए जाते हैं बॉडी के अंदर, उनको भी हम न्यूट्रिएंट बोल देते हैं। जो हमें एनर्जी प्रोवाइड कराते हो, हेल्प करते हो ग्रो करने में, डेवलपमेंट के लिए, और रिपेयर करते हो टिश्यू को, उनको भी हम क्या बोल देते हैं, न्यूट्रिएंट्स बोल देते हैं। इसके बाद बात करते हैं न्यूट्रिएंट्स जो हमारे 50 डिफरेंट टाइप के न्यूट्रिएंट्स होते हैं जो कि बॉडी के अंदर सप्लाई किए जाते हैं। हर एक न्यूट्रिएंट का एक स्पेसिफिक फंक्शन होता है, है ना। जैसे अभी मैंने जिंक का एक एग्जांपल दिया था आपको, है ना, कि जिंक का क्या-क्या काम था। ऐसे ही कैल्शियम का अलग काम होता है, विटामिन्स का अलग काम होता है, प्रोटीन का अलग काम होता है, है ना। तो न्यूट्रिएंट्स को हम मेनली दो तरीके से डिवाइड कर सकते हैं, that is micro nutrient and macro nutrient. अगर मैं माइक्रो की बात करूं, माइक्रो का मतलब होता है छोटा और मैक्रो का मतलब होता है बड़ा। तो पहले बात करते हैं हम बड़े भैया की, जो है हमारे macro nutrient. These protein, fat and carbohydrate, which are often called proximate principle because they are form the main bulk of the food. कि मैक्रोन्यूट्रिएंट वो न्यूट्रिएंट होते हैं जो कि हमारी जो फूड का मेजर पार्ट जो है उसको क्या करते हैं, प्रोड्यूस करते हैं। इनके अंदर टोटल एनर्जी इनटेक होती है, जैसे कि कार्बोहाइड्रेट की बात करें तो 60 से 80% इनके अंदर क्या होता है, कार्बोहाइड्रेट्स होते हैं। फैट मॉलिक्यूल्स की बात करें तो 10 से 30% होते हैं। प्रोटीन की बात करें तो 7 से 15% होते हैं इनके अंदर, है ना।
इसके साथ साथ में अगर मैं बात करूँ तो मैक्रो न्यूट्रिएंट को हम फर्दरली दो तरीके से डिवाइड कर सकते हैं। एक है एनर्जी मैक्रो न्यूट्रिएंट जो कि केवल क्या कराते हो हमें एनर्जी प्रोवाइड कराते हो। एक होते हैं energy sorry macro nutrient that do not provide energy, ऐसे मैक्रो न्यूट्रिएंट जो हमें एनर्जी प्रोवाइड ना कराते हों। इसके बाद माइक्रो न्यूट्रिएंट की बात करें तो माइक्रो न्यूट्रिएंट क्या होते हैं कि वो न्यूट्रिएंट जो स्मॉल अमाउंट में चाहिए होते हैं, जैसे विटामिन हो गया, मिनरल्स हो गया, है ना। और क्वांटिटी जो है न्यूट्रिएंट की वो डिपेंड करती है भाई हमारी एज कितनी है, हमारा सेक्स क्या है, कि हम मेल हैं फीमेल हैं, वेट कितना है, फिजिकल एक्टिविटी क्या करते हैं। अब मान लो एक टीचर है, है ना, तो उसको जो न्यूट्रिएंट की अमाउंट चाहिएगी वो कम चाहिएगी इन कंपेयर टू अगर कोई लेबर है, है ना। हमारा health स्टेटस कैसा है, अब बड़े बूढ़ों की बात करने लगे तो उनको न्यूट्रिएंट की अमाउंट अलग चाहिएगी, जवान लोगों को न्यूट्रिएंट की अमाउंट अलग चाहिए होती है, है ना। तो इसके ऊपर हमारे न्यूट्रिएंट्स की कैपेसिटी डिपेंड करती है। इसके बाद हम बात करते हैं कुछ माइक्रो न्यूट्रिएंट की, कि कार्बोहाइड्रेट्स, है ना। तो कार्बोहाइड्रेट क्या होते हैं, क्या इनका फंक्शन है, इन सभी चीज़ों के बारे में हम बात करते हैं। तो चलिए जी, कार्बोहाइड्रेट होता क्या है इसके बारे में हम बात करते हैं। तो the major component of food which is the main source of energy provide four K C L per gram, कि कार्बोहाइड्रेट मेजर कंपोनेंट होता है फूड का जिसमें हमारा चार K C L kilo calorie per gram हमें क्या मिलती है, एनर्जी मिलती है। मतलब सबसे ज़्यादा एनर्जी हमें कार्बोहाइड्रेट्स देते हैं। कार्बोहाइड्रेट्स का मेन सोर्स है, uh, मतलब बॉडी का मेन सोर्स जो है एनर्जी का, वो हम कार्बोहाइड्रेट्स को बोल सकते हैं। केमिकली अगर बात करूँ तो इसके अंदर कार्बन भी होता है, हाइड्रोजन भी होता है और साथ के साथ में ऑक्सीजन भी होता है। ये जो है शुगर होते हैं, स्टार्च होते हैं या फाइबर होते हैं जो कि फ्रूट्स, ग्रेन्स या वेजिटेबल या मिल्क प्रोडक्ट के अंदर पाए जाते हैं। They are also polyhydroxy, aldehyde और कीटोन, कि ये पॉलीहाइड्रोक्सी भी हो सकते हैं, एल्डिहाइड भी हो सकते हैं और कीटोन भी रिलीज कर सकते हैं जब हम इनको हाइड्रोलाइज करा दें, मतलब पानी के अंदर अगर हम इनको घोल देते हैं तो ये ये सारी चीज़ें निकालते हैं। अब ये जो कार्बोहाइड्रेट्स हैं इनको हम मेनली चार क्लासेस में डिवाइड कर देते हैं, जैसे कि मोनोसेकेराइड्स, डाइसेकेराइड्स, ओलिगोसेकेराइड्स और पॉलीसेकेराइड्स। मोनोसेकेराइड की बात करते हैं जिसमें हमारी कार्बन चेन सिंगल हो तो मोनोसेकेराइड बोल देते हैं। डाइसेकेराइड जिसके अंदर हमारी कार्बन चेन क्या हो, डबल कार्बन चेन हो, डाई मतलब दो, सेकेराइड मतलब शुगर चेन। तो ऐसा आ, मतलब ऐसे कार्बोहाइड्रेट जिनके अंदर दो कार्बन चेन हो उसको हम डाइसैकेराइड बोल देते हैं। ओलिगो मतलब दो से और नौ तक की, है ना, दो से ज़्यादा और नौ दस से कम, मतलब नौ तक जो कार्बन चेन होती है उसको हम ओलिगोसेकेराइड बोल देते हैं। पॉलीसेकेराइड की बात करें तो जब बहुत सारे कार्बन्स जो है एक साथ लग जाएं और शुगर की बहुत सारी चेन्स बना दे तो उसको हम बोल देते हैं पॉलीसेकेराइड्स।
I hope इतना आपको बच्चों समझ आ रहा होगा। तो चलिए balance diet के अंदर अगर हम बात करें तो टोटल अमाउंट ऑफ कार्बोहाइड्रेट कितनी होनी चाहिए, 50 से 60% ऑफ टोटल कैलोरीज, है ना। In excess the carbohydrate are converted into body fat, मतलब ज़्यादा अगर हम कार्बोहाइड्रेट खा लेते हैं तो वो बॉडी फैट में कन्वर्ट होने लगती है। इसके साथ साथ में अगर मैं बात करूँ मोनोसेकेराइड का, अगर मैं एग्जांपल दूँ तो ग्लूकोज हो गया, फ्रक्टोज हो गया, ये क्या होते हैं हमारे मोनोसेकेराइड्स होते हैं। तो ग्लूकोज क्या है, एक शुगर है जो कि हाईएस्ट कॉन्सेंट्रेशन में ब्लड स्ट्रीम के अंदर पाई जाती है। फ्रक्टोज क्या है, फ्रूट या हनी के अंदर पाई जाती है, है ना। इसके साथ में अगर डाइसैकेराइड की बात करते हैं तो माल्टोज हो गया और लैक्टोज हो गया। माल्टोज मतलब जो माल्ट शुगर होती है, मतलब जिसको हम बोल देते हैं क्या, स्टार्च वगैरह के अंदर जो पाई जाती है। लैक्टोज की बात करते हैं तो मिल्क शुगर होती है। दोनों ही एक बड़े ही इंपॉर्टेंट डाइसैकेराइड्स हैं। पॉलीसैकेराइड्स के मेन फंक्शन जो हैं वो होते हैं कि ये यूज़ किए जाते हैं प्लांट और एनिमल, है ना, वो दोनों की बॉडी के थ्रू क्या स्टोर करने के लिए, ग्लूकोज को, है ना। कि मान लो कि भाई जैसा आपने सांड देखा है तो सांड की जो ऊपर जो होता है बॉडी, मान लो ये सांड की बॉडी है, इसके ऊपर एक ऐसे कुबड़ सा निकला होता है, तो उसके अंदर एक्चुअल में होता क्या है, कार्बोहाइड्रेट स्टोर्ड होता है। जब उसको भूख लगती है और खाना नहीं मिल पाता है तो उसकी बॉडी जो एनर्जी लेती है वो वहीं से लेती है। दूसरा है ये मैकेनिकल स्ट्रक्चर प्रोवाइड कराते हैं सेल्स का। जैसे पॉलीसैकेराइड, स्टार्च और सेल्यूलोज की बात करें तो ये क्या होते हैं हमारे सेल्स को मैकेनिकल स्ट्रक्चर प्रोवाइड कराते हैं। इसके बाद में बात करते हैं हम फंक्शन, है ना। तो जैसे एक तो एनर्जी प्रोडक्शन मैंने अभी बता दिया आपको, दूसरा हो गया कि ये क्या करते हैं, स्टोर्ड एनर्जी को भी प्रोवाइड कराते हैं, डाइजेस्टिव health को भी प्रमोट करते हैं, इन्फ्लुएंस हार्ट health और डायबिटीज़, कि अगर भाई ज़्यादा बॉडी के अंदर ज़्यादा इंसुलिन होने सिक्रेट होने लगे तो वो डायबिटीज़ भी कर सकता है हमें, है ना। तो ये फंक्शन भी है इसके अंदर। और प्रिजर्व करता है हमारी मसल्स को, हमारी मसल्स को क्या करके रखता है, प्रिजर्व करता है। इसके साथ साथ में अगर मैं बात करूँ कि एनर्जी प्रोडक्शन के साथ साथ में useful in oxidation of fat, fat के ऑक्सीडेशन को करने के बाद मतलब यूजफुल होता है। दूसरा है ग्रोथ ऑफ यूजफुल बैक्टीरिया, है ना, जैसे ई कोलाई वगैरह हो गया, ये सारे हमारे उसके गट के अंदर पाए जाते हैं ना, तो इनको क्या करता है, ग्रोथ कराने में हेल्प कराता है। विटामिन बी कॉम्प्लेक्स को सिंथेसाइज कराने में हेल्प करता है। मिनरल्स के एब्जॉर्प्शन के अंदर, प्रिवेंशन ऑफ कॉन्स्टिपेशन। कभी आपने देखा हो कि आपको गैस वगैरह बनी हुई है तो कभी दो तीन पीस मिठाई के खा के देखना आप, आपका कॉन्स्टिपेशन, आपका पेट का दर्द बिल्कुल ख़त्म हो जाता है। कभी ट्राई करके देखना। कार्बोहाइड्रेट के सोर्सेज की बात करते हैं, है ना। तो सोर्सेज में अगर मैं बात करूं तो स्टार्च, है ना, जिसके अंदर जैसे सीरल्स हो गया, अनाज हो गए, कोई जड़ हो गई, ट्यूबर्स हो गया, जैसे आलू वगैरह हो गए, इनके अंदर बहुत सारा अमाउंट में स्टार्च पाया जाता है। शुगर की बात करें तो वाइट शुगर जो शुगर केन से बनती है, हनी हो गया, ग्लूकोज हो गया, ये सारी किसके एग्जाम्पल है, शुगर के।
Cellulose indigestible contributes to dietary fibre. तो सेल्यूलोज जो इनडाइजेस्टिबल होती है केवल क्या करती है, डाइटरी फाइबर्स के यूज़ में करती है। अगर मैं कार्बोहाइड्रेट की बात करूँ तो चिल्ड्रंस को पूरे दिन के अंदर छः से ढाई सौ ग्राम चाहिए ही चाहिए होता है मीठा, है ना। एडल्ट की बात करें तो 400 ग्राम, मैन की बात करें तो 300 से 700 ग्राम, और अगर मैं ओल्ड एज इंसानों की बात करूँ तो लगभग 240 से 400 या 300 ग्राम चाहिए होता है। इसके बाद में अगर मैं बात करते हैं प्रोटीन से पहले हम कुछ डिफिशियंसी की बात कर लेते हैं कि हाई ये जो क्या बोलते हैं कार्बोहाइड्रेट्स की डिफिशियंसी की वजह से क्या-क्या होता है। तो कार्बोहाइड्रेट हमारा मेनली हाइपोग्लाइसीमिया जो एक disease होती है उसको कॉज कर सकता है। हाइपोग्लाइसीमिया होता क्या है कि जब ग्लूकोज और शुगर का बॉडी के अंदर जो है बहुत ही कम अमाउंट में या बिल्कुल ही ना हो लेवल, है ना, शुगर का या फिर ग्लूकोज का, तो उस कंडीशन को हम बोल देते हैं हाइपोग्लाइसीमिया, जिसके अंदर हमारा ब्लड शुगर का लेवल 70 एम जी, दोबारा बोल रहा हूँ 70 एम जी पर डी एल, है ना, डेसी लीटर बोलते हैं, 70 एम जी पर डेसी लीटर से क्या हो, कम हो, तो उस कंडीशन को हम बोल देते हैं हाइपोग्लाइसीमिया। इसके अंदर होता क्या है, सेकीनेस, भूख का लगना, difficulty in speaking, dizziness, weakness, है ना, कमज़ोर होना, चक्कर आना, मितली सी आना, बोलने में होठों का क्या होना, तुतला देना, मतलब एक तरीके से बोला ना जाना, तो ये सारे सिम्टम होते हैं हमारे हाइपोग्लाइसीमिया। हाइपो मतलब होता है कम, ग्लाइसीमिया मतलब लेवल ऑफ ग्लूकोज, कि ग्लूकोज का लेवल जब कम हो जाता है तो उस कंडीशन को हम बोलते हैं हाइपोग्लाइसीमिया। कीटोसिस की बात करते हैं, एक बीमारी कीटोसिस होती है, अगर हमारी बॉडी के अंदर इनफ जो ग्लूकोज नहीं है कार्बोहाइड्रेट को बर्न करने के लिए, तो बॉडी क्या करती है, फैट को जलाना शुरू कर देती है और प्रोटीन को, है ना, फैट और प्रोटीन को जलाना शुरू कर देती है, जिस प्रोसेस को हम बोल देते हैं कीटोसिस, है ना। तो कीटोसिस के अंदर क्या होता है कि ग्लूकोज की कमी की वजह से जो हमारी बॉडी है वो फैट पार्टिकल्स को और प्रोटीन को जलाना शुरू कर देती है, इस प्रोसेस को हम बोल देते हैं कीटोसिस। इसके बाद बात करते हैं प्रोटीन्स क्या होती हैं। तो प्रोटीन्स की बात करते हैं तो protein are essential nutrient for the human body. तो प्रोटीन जो है इसेंशियल न्यूट्रिएंट है ह्यूमन बॉडी के लिए। They are one of the building block of body. ये बिल्डिंग ब्लॉक है बॉडी के, है ना। बिल्डिंग ब्लॉक का मतलब है कि ये क्या करते हैं, मसल वगैरह का फॉर्मेशन कराते हैं, टिश्यूज़ का फॉर्मेशन करते हैं, एज अ फ्यूल की तरह काम करते हैं कि भाई अगर हमें कहीं बॉडी में कोई भी काम करना है तो उसके लिए क्या चाहिए होता है, हमें प्रोटीन की ज़रूरत होती है। तो हम मेनली क्या कह सकते हैं कि protein is the building material of for all body parts, जैसे कि मसल हो गया, ब्रेन हो गया, ब्लड हो गया, स्किन हो गया, हेयर हो गया, नेल्स, बोन्स और बॉडी फ्लूइड्स हो गया। तो बॉडी के अंदर जितना भी हमारा मटेरियल बनता है उसको बनाने के लिए मेनली हमें क्या चाहिए होता है, प्रोटीन चाहिए होता है।
पूरी अगर मैं एडल्ट बॉडी की बात करूँ तो 20 परसेंट क्या होता है उसकी बॉडी के अंदर प्रोटीन होता है। इसी के साथ साथ मैं इसके अंदर एक चीज़ और ऐड करना चाहूँगा कि मेनली जो है नाइन इसेंशियल अमाइनो एसिड होते हैं जो ह्यूमन बॉडी के अंदर डाइट के थ्रू हमें लेने होते हैं, है ना। अगर हम उन नाइन अमाइनो एसिड्स को ना ले पाएँ तो उसकी वजह से हमें क्या हो सकता है, प्रोटीन मेल nutrition हो सकता है, जिसको हम पीईएम बोल देते हैं, है ना। इसके बाद में अगर बात करते हैं प्रोटीन हमारा मेनली मिलता कहाँ कहाँ से है, या फंक्शन की बात कर लेते हैं तो पहले बात करते हैं मिलता कहाँ से है। तो ये दोनों चीज़ों से मिल सकता है, एनिमल से भी मिलता है और प्लांट से भी मिलता है। अगर मैं बात करूँ जैसे मीट हो गया, डेयरी प्रोडक्ट, पनीर, दही, दूध, ये सारी चीज़ें हो गई, फिश हो गई, एग हो गए, अंडे, तो इन सब चीज़ों से मिल सकता है। मतलब ये तो हो गए एनिमल से कैसे मिलता है, तो किसके थ्रू रूप में मिलता है, मीट, डेयरी प्रोडक्ट, फिश और एग। अगर मैं प्लांट्स की बात करूँ तो लेग्यूम्स हो गया, नट्स हो गया और ग्रेन्स हो गया, इनके थ्रू मिल सकता है। इसके बाद बात करते हैं फंक्शन क्या क्या है प्रोटीन के। तो एक तो बिल्डिंग ब्लॉक की तरह काम करता है कि भाई सेल और टिश्यू को अगर हमें बनाना है तो कौन काम करता है, उसके ऊपर प्रोटीन काम करता है। हीमोग्लोबिन को रेगुलेट करता है, कम ज़्यादा करने के लिए कौन यूज़ आता है, हमारा प्रोटीन यूज़ होता है। इसके साथ साथ में रेगुलेट करता है मसल कॉन्ट्रैक्शन को, फॉर्मेशन ऑफ एंजाइम हो गया, हार्मोन का फॉर्मेशन हो गया, और जितने भी सिक्रेटरी पार्ट होते हैं, एंजाइम हो गया, डाइजेस्टिव जूस हो गया, एंटीजन्स हो गए, एंटीबॉडीज़ हो गई, इन सबको जो है सिक्रेट करने में कौन हेल्प करता है, different kinds of proteins help करते हैं। इसके बाद में सोर्सेज मैं अभी बता चुका हूँ आपको, दोबारा से देख लेते हैं कि सोर्सेज में milk, egg, meat, fish, cheese, ये सारी चीज़ें आ गई एनिमल से। प्लांट की बात करते हैं pulses, cereals, beans, nuts, soybean etcetera, ये सभी चीज़ें आती हैं हमारी प्लांट के सोर्सेज के थ्रू। इसके बाद अगर डिफिशियंसी डिसऑर्डर की बात करें तो प्रोटीन disease की वजह से जो हमें एक तो होता है प्रोटीन डिफिशियंसी मेल nutrition, दूसरा हो गया क्वाशिकोर एडीमा बोलते हैं जिसको, तीसरा होगा मरासमस जिसको हम वेस्टिंग बोलते हैं, और ये इसके साथ साथ में मरासमस क्वाशिकोर एक साथ भी disease हो सकती है। तो प्रोटीन डिफिशियंसी की वजह से पहला तो हो गया protein deficiency and malnutrition जिसको हमने पीईएम बोला है ना। पीईएम जो है एक फॉर्म है मेल nutrition की जिसको हम डिफाइन कर सकते हैं as a pathological condition arising from coincident lack of, मतलब कोइंसिडेंट मतलब एक तरीके से अचानक से कमी हो जाए हमारी बॉडी के अंदर डाइटरी प्रोटीन की, जिसकी वजह से बॉडी को एनर्जी ना मिल पाए, तो उस प्रोसेस को हम बोल देते हैं पीईएम। अब इस पीईएम के सिम्टम्स की बात करते हैं तो पहला तो है पुअर वेट गेन, कि भाई आप खा तो सब कुछ रहे हैं, बहुत कुछ खा रहे हैं, लेकिन आपका वेट तो क्या है, इंक्रीज कर ही नहीं रहा, और इंक्रीज कर रहा है तो कुछ इस तरीके से कर रहा है, है ना, धीरे धीरे, जबकि आपका वेट एकदम से ऐसे इंक्रीज करना चाहिए। तो ये इस चीज़ को हम बोल देते हैं पीईएम, है ना। इसके साथ में लीनियर ग्रोथ आपकी स्लो है बहुत, कि आपके जो साथ के बच्चे हैं जो पढ़ रहे हैं आपके साथ में, उनकी ग्रोथ तो है कोई पाँच फुट का है, कोई छः फुट का है, है ना, और आपकी ग्रोथ का पता लगा कि आप तीन फुट से चार फुट से ऊपर बढ़ ही नहीं पा रहे हैं। बिहेवियरल चेंजेस हो जाते हैं कि भाई आपके साथ के बच्चे तो अच्छे से पढ़ सकते हैं, अच्छे से बात करते हैं, लेकिन आप अच्छे से ना पढ़ सकते हैं ना आप अच्छे से बात कर पाते हैं। तो ये सभी जो एग्जाम्पल है हमारे किसके हैं, सिम्टम्स हैं, मतलब सॉरी किसके, पीईएम के। इसके बाद दूसरा हमारा जो नाम है ये, जिसको हमने बोल दिया क्वाशिकोर या एडिमा। ये क्वाशिकोर या एडिमा क्या होता है, ये एक न्यूट्रिशनल डिसऑर्डर है जिसमें मेनली किसके अंदर जो मतलब बोल सकते हैं जो क्या बोलते हैं नेचुरल डिजास्टर जहाँ जाते हैं ऐसे एरिया में, जिसको हम फेमिनाइन अफेक्टेड एरियाज बोलते हैं, उसके अंदर होता है। होता क्या है इसके अंदर, वही है कि प्रोटीन की कमी होती है, है ना, जिसकी वजह से अब इसके अगर मैं सिम्टम्स की बात करूं, मेनली ये जो बीमारी देखी जाती है ना, ये मेनली हमारी देखी जाती है सहारा अफ्रीका, है ना, सब सहारा अफ्रीका मतलब अफ्रीका का जो एरिया है, साउथ एशिया जिसके अंदर शायद हम भी इंक्लूड होते हैं, है ना, सेंट्रल अमेरिका के अंदर ये ज़्यादातर बीमारियां देखी जाती हैं। इसमें क्या होता है, नॉर्मल जो बॉडी का फंक्शन है वो ग्रो करना बंद हो जाता है, है ना, और उसकी वजह से अब जो बच्चा है वो ना तो ईजिली ग्रो कर पाता है, ना ईजिली चीज़ों को सीखने समझने की क्षमता अपने अंदर डेवलप कर पाता है। इसके सिम्टम्स की बात करें तो एक तो change in skin colour, skin के कलर में चेंज होता है, उसका टेक्सचर बदल जाता है, मतलब जैसे मैं बोल दूँ ब्राउन सा कलर, एक अजीब सा ही कलर स्किन का हो जाता है। Fatigue, diarrhoea, lose of muscle mass, है ना, कि बॉडी का वेट एकदम से लूज हो रहा है, मसल्स बन ही नहीं पा रही हैं, तो ये क्वाशिकोर के सिम्टम्स हैं। फेलियर ग्रोथ करना या गेन करना वेट को, ये नहीं होना। एडिमा का मतलब आपको पता ही है, स्वेलिंग हो जाना, तो जितने हमारे एंकल्स हैं, फिट है या बेली है, पेट जो है, इसके अंदर क्या आ जाए, सूजन आ जाए, तो इसको हम बोल देते हैं oedema. Damaged immune system, immune system जब डैमेज हो जाता है इसके अंदर, इरिटेबिलिटी मतलब एक तरीके से हम बोल सकते हैं कि चिड़चिड़ापन आ जाना, है ना, इसके साथ में शॉक वाली कंडीशन आ जाना कि एकदम से भौचक्के रह जाने वाली कंडीशन। तो यही कुछ दस बारह जो है सिम्टम्स हैं हमारे किसके, क्वाशिकोर disease के। इसके बाद में डायग्नोसिस की बात करते हैं तो डायग्नोसिस में सबसे पहले तो इसका एक तो होता है लीवर की जांच, जिसको हम बोल देते हैं अल्ट्रासाउंड के थ्रू करते हैं, और उसके अंदर हमारा लीवर क्या होता है, फैटी पाया जाता है, जिसको हम बोल देते हैं हिपेटोमेगाली, है ना। दूसरा ब्लड और यूरिन टेस्ट हो सकते हैं, जिसको एट्रियल ब्लड गैस बोल सकते हैं, ब्लड लेवल ऑफ क्रेटिनिन की ब्लड लेवल देख सकते हैं, यूरिन एनालिसिस बोल सकते हैं, ब्लड यूरिया नाइट्रोजन, है ना, बन बोलते हैं जिसको, ये के एफ टी किडनी का फंक्शन होता है। ब्लड लेवल ऑफ पोटेशियम देख सकते हैं और C B C complete blood count check कर सकते हैं इसमें कि आपके अंदर डब्ल्यू बी सी की अमाउंट कितनी है, आर बी सी कितनी है, आपके अंदर हीमोग्लोबिन की अमाउंट कितनी है, है ना, P C packed cell volume कितनी है, इस तरीके के कुछ काउंट होते हैं चौदह पंद्रह, वो हमारे सी बी सी के अंदर होते हैं, है ना। इसके बाद में अगर ट्रीटमेंट की बात करते हैं कि ट्रीटमेंट कैसे कर सकते हैं इसका हम, तो ट्रीटमेंट जो है हम मेनली तो भाई देखो अगर इसमें प्रोटीन की या विटामिन की कमी हो रही है तो हमें सबसे पहले क्या करना चाहिए, बॉडी के अंदर जितना हो सके प्रोटीन प्रोवाइड कराना चाहिए। सबसे पहले तो हमें कार्बोहाइड्रेट, शुगर या फैट देना चाहिए पेशेंट को, जिसकी वजह से उसके अंदर एनर्जी आ जाए, है ना, और उस कार्बोहाइड्रेट की वजह से जो है प्रोटीन बनना शुरू हो जाते हैं। तो ये मेनली हमारा था क्वाशिकोर। इसके बाद में आगे चलते हैं, आगे हमारा फैट दिखाया हुआ है कि फैट क्या होता है, है ना। तो फैट का सबको ही पता है कि भाई होता क्या है। तो स्मॉल फैटी एसिड्स जब एक साथ में जाकर के मिल जाते हैं तो उसको हम बोल देते हैं फैट मॉलिक्यूल्स। जब फैटी एसिड एक साथ अटैच हो जाते हैं तो उसको हम बोल देते हैं फैटी सॉरी फैट मॉलिक्यूल्स। अब ये जो फैटी एसिड है ये सैचुरेटेड फैटी एसिड भी होते हैं, जो कि हमारे मेनली कहाँ से मिलते हैं, एनिमल से मिलते हैं, फिश ऑयल को छोड़ करके। अनसैचुरेटेड फैटी एसिड जो हमारे जितने भी वेजिटेबल ऑयल हैं, जैसे सरसों का तेल हो गया, कोकोनट हो गया, पाल्म ऑयल हो गया, ये सभी हमारे कैसे मिलते हैं, अनसैचुरेटेड फैटी एसिड। अब ये जो सैचुरेटेड फैटी एसिड है ये क्या होते हैं, हमारे कोलेस्ट्रोलोजेनिक होते हैं। मतलब क्या करते हैं, ब्लड लेवल के, ब्लड के अंदर कोलेस्ट्रॉल का लेवल इंक्रीज कर देते हैं, है ना। फंक्शन की अगर हम बात करते हैं तो फंक्शन में फैटी एसिड्स का है कि एक तो ये एनर्जी प्रोवाइड कराते हैं बॉडी को, है ना। दूसरा है कि ये जो है एनर्जी के साथ साथ में बॉडी को हीट भी प्रोवाइड कराते हैं, ट्रांसपोर्ट करते हैं फैट सॉल्यूबल विटामिन का, है ना, सप्लाई करते हैं बॉडी के अंदर, किडनी के अंदर और आइज़ के अंदर, किसको सपोर्ट करते हैं, सॉरी सप्लाई नहीं सपोर्ट करते हैं। इसके साथ साथ में क्या करते हैं, हेल्प करते हैं स्टोरेज ऑफ फैट को, फैटी एसिड। तो फैटी एसिड का मेनली काम क्या है, एनर्जी प्रोवाइड करना। डाइटरी फैट जो इसेंशियल ग्रोथ प्रोवाइड कराता है, मेंटेनेंस देता है बॉडी को, इसके साथ साथ में हमारी बॉडी के टेम्परेचर को मेंटेन रखता है। इसके बाद में हम बात करते हैं विटामिन्स की। तो विटामिन ए की बात करते हैं कि विटामिन ए क्या होता है। तो विटामिन्स जो है मेनली हमारी दो तरीके की पाई जाती हैं, है ना। पहले विटामिन का थोड़ा सा ओवरव्यू ले लेते हैं। एक तो होती है हमारी फैट सॉल्यूबल विटामिन, एक होती है हमारी water soluble vitamin. Fat soluble की विटामिन की बात करें तो विटामिन ए हो गया, विटामिन डी हो गया, विटामिन ई हो गया, विटामिन के हो गया। इसको हम शॉर्ट में ऐसे याद कर सकते हैं ए डी ई के, है ना, विटामिन ए डी ई के, है ना, ये होती है हमारी फैट सॉल्यूबल। अगर मैं वाटर सॉल्यूबल विटामिन की बात करूँ तो विटामिन बी कॉम्प्लेक्स हो गया और विटामिन सी हो गया, है ना, तो ये सारी हमारी क्या होती है, वाटर सॉल्यूबल। तो पहले हम बात करते हैं विटामिन ए, जिसको हम रेटिनॉल भी बोल सकते हैं, बीटा कैरोटीन भी बोलते हैं, फैट सॉल्यूबल विटामिन होती है। मेनली एनिमल फूड के अंदर जैसे लीवर हो गया, मीट हो गया, फिश फैटी फ़िश हो गया, एग हो गया, मिल्क फैट हो गया, दूध का जो फैट होता है, बीटा कैरोटीन जो है हमारा मेनली पाया जाता है प्लांट में, जैसे डार्क ग्रीन लीव्स होती है ना, जैसे पालक वगैरह बोल सकते हैं ना, और ब्राइट येलो फ्रूट्स जैसे कि पपीता बोल सकते हैं हम, है ना। तो इस तरीके के फ्रूट्स के अंदर मैंगो बोलते हैं, तो इनके अंदर क्या पाया जाता है हमारा विटामिन ए पाया जाता है। विटामिन ए के अगर मैं फंक्शन की बात करता हूँ तो फंक्शन जो है हमारा मेनली पहले हम बात करते हैं इसके रेटिनॉल के सोर्सेज की। तो मिल्क हो गया, बटर हो गया, चीज़ हो गया, एग यॉक हो गया, fish liver oil, green leafy vegetable और जो हमारे राइप फ्रूट जैसे कि मैंगो, पपाया, टमाटोज, इन सब के अंदर क्या पाया जाता है, विटामिन ए पाया जाता है। फंक्शन की बात करते हैं तो मेंटेनेंस करता है हेल्थी एपिथेलियल सेल्स का, प्रॉपर फंक्शनिंग करता है रेटिना के विजन का, है ना। इसके साथ साथ में ये नॉर्मल विजन को स्पेशली डार्क के अंदर क्या करता है, हेल्प करता है, मेंटेन रखता है। दूसरा है कि maintain and help in rebuilding of glandular and epithelial cell. Normal skeletal growth के लिए भी ये क्या होता है, ज़रूरी है हमारे के लिए, है ना। और एंटी इन्फेक्टिव एजेंट की तरह सबसे इंपॉर्टेंट है कि ये एंटी इन्फेक्टिव एजेंट की तरह काम करता है कि ये इन्फेक्शन को रोकता है। डिफिशियंसी की बात करते हैं तो डिफिशियंसी में आ जाता है stunted growth, night blindness, dryness of eyes, xerophthalmia और केराटिनाइजेशन कि जितने भी मतलब हमारी आंख वगैरह से रिलेटेड जो बीमारियां होती हैं वो सब हमारी किसके अंदर आती है, इसी के अंदर आती है। जैसे अगर मैं नाइट ब्लाइंडनेस की बात करता हूँ तो डिम लाइट में हम नहीं देख पाते हैं। कंजंक्टिव जेरोसिस की बात करता हूँ तो ड्राई और नॉन वेटेबल हो जाती है हमारी कंजक्टिविया, है ना। बाइटॉट्स स्पॉट की बात करूँ तो ट्रायंगुलर पैरेलल पियरली वाइट और yellowish foamy spots on the bulbular conjunctiva. Corneal xerosis की बात करें तो जो हमारा कॉर्निया है वो डल दिखने लगता है, साथ के साथ सूखा दिखने लगता है, नॉन वेटेबल हो जाता है, जिसकी वजह से हम इजीली उसको देख नहीं पाते और वहाँ पे अल्सरेशन हो जाता है, छाले से होना शुरू हो जाता है। कीटोमाल्सिया की बात करें तो कोरोना जो है वो सॉफ्ट हो जाता है और बस्ट हो जाता है, फट जाता है, है ना। कॉर्नियल अल्सर की बात करें तो जो कीटोमेलेसिया है वो क्या करता है, परफोरेशन कर देता है कॉर्निया के अंदर, जिसकी वजह से अल्सर्स वहाँ बनना शुरू होते हैं और परमानेंट ब्लाइंडनेस हो जाती है। अगर मैं डेली रिक्वायरमेंट की बात करूँ तो लगभग लगभग 600 माइक्रोग्राम से लेकर के आ, मतलब सॉरी 600-700 माइक्रोग्राम रेटिनॉल जो हमें डेली चाहिए होता है। अगर रेटिनॉल के अलावा बीटा कैरोटीन की बात करते हैं तो वो चौ सौ चौबीस सौ माइक्रोग्राम चाहिए होता है। इसके बाद में बात करते हैं विटामिन डी, जिसको हम कैल्सीफेरॉल भी बोल सकते हैं, है ना। कैल्सीफेरॉल भी होता है और कैल्सी सॉरी कॉल कैल्सीफेरॉल भी होता है। मतलब विटामिन डी टू की बात करते हैं तो कैल्सीफेरॉल और कॉल कैल्सीफेरॉल की बात करें तो विटामिन डी थ्री बोलते हैं। कैल्सीफेरॉल जो है प्लांट स्टेरॉल्स या अर्गोस्टेरॉल से मिलता है, जबकि जो कोलोकैल्सिफेरॉल है वो मेनली एनिमल फैट से या फिर फिश वगैरह से मिलता है। तो सोर्सेज में मेनली क्या है, फिश लिवर ऑयल हो गया, दूध हो गया, चीज़ हो गया, एग यॉक हो गया, इनसे हमें विटामिन डी मिलता है। फंक्शन की बात करते हैं तो ये एब्जॉर्प्शन में यूटिलाइजेशन ऑफ कैल्शियम, फास्फोरस, मतलब जितने भी हमारे जो बोल सकते हैं आयंस के यूटिलाइजेशन में हेल्प करता है, हड्डियों को, दांतों को मजबूत बनाता है, प्रमोट करता है बॉन्ड का डिसोल्यूशन, मिनरलाइजेशन, प्रिवेंट करता है रिकेट्स जो disease होती है बच्चों के अंदर, इंक्रीज करता है tubular reabsorption of phosphate and variable effect of reabsorption of calcium, calcium phosphate वगैरह के रीएब्जॉर्प्शन में हेल्प करता है, फैसिलिटेट करता है कैल्शियम डिपोजिशन को बोन और टीथ के अंदर, है ना। तो ये सारे हमारे फंक्शन होते हैं हमारे विटामिन डी के। फंक्शन के साथ साथ अगर मैं बात करूं डिफिशियंसी, तो डिफिशियंसी की वजह से विटामिन डी की के अंदर जो रिकेट्स हो गया चिल्ड्रंस के अंदर, है ना, ऑस्टोमेलेसिया हो गया एडल्ट्स के अंदर, ये सारी बीमारियां हमारी किसकी वजह से होती है, विटामिन डी की वजह से होती है। डेली रिक्वायरमेंट जो है एडल्ट के अंदर विटामिन डी की वो लगभग दो टू पॉइंट फाइव माइक्रोग्राम के आसपास होती है। उसमें कहीं कहीं थ्री माइक्रोग्राम भी होता है, कहीं फोर भी होता है, है ना, तो मेनली two point four. Vitamin E जिसको हम टोकोफेरॉल भी बोल देते हैं, एक एंटी स्टेरिलिटी विटामिन होता है। एंटी स्टेरिलिटी का मतलब है कि ये हमारी रिप्रोडक्टिव health को क्या करता है, बना करके रखता है। अगर मैं सोर्सेज की बात करूँ तो एग यॉक हो गया, मिल्क हो गया, बटर हो गया, घी हो गया, वेजिटेबल, है ना, ऑयल ग्राम हो गया, सीरल्स हो गया जैसे गेहूँ, चना, बाजरा, ये सारी चीज़ें हो गई, इनके अंदर हमारा विटामिन ई या फिर टोकोफेरॉल पाया जाता है। एंटीऑक्सीडेंट की तरह काम करता है और क्या करता है, ऑक्सीडेशन कर, रिड्यूस करता है ऑक्सीडेशन को अनसेचुरेटेड फैटी एसिड के। इसके साथ साथ में ये एंटी नियोप्लास्टिक इफेक्ट भी रेज करता है। कहाँ पर, हमारी बॉडी के अंदर हाई डेंसिटी जो लिपिड्स होते हैं ना कोलेस्ट्रॉल के अंदर, उसमें एंटी नियोप्लास्टिक, एंटी नियोप्लास्टिक मतलब कि जो कैंसीरियस सेल होती है ना हमारी बॉडी के अंदर, इसका मतलब होता है एंटी नियोप्लास्टिक का, जो कैंसीरियस सेल होती है उनको किल करने में भी हेल्प करता है। विटामिन ई के साथ में जो सेलेनियम है वो हमारा प्रिवेंट करता है destruction of lipid by oxidation, कि लिपिड्स के डिस्ट्रक्शन को रोकने में हेल्प करता है सेलेनियम। किसके साथ मिलकर के, विटामिन ई के साथ मिलकर के। ये क्या करता है, मेंटेन करता है स्टेबिलिटी को सेल मेम्ब्रेन की, when externally applied would minimise wrinkles, scars and scratch, कि बॉडी के अंदर जो मुहासे वगैरह फेस पे जो हो जाते हैं इनको भी अगर हमें साफ करना हो तो ईवियन वगैरह नाम के जो कैप्सूल्स होते हैं वो बड़े हेल्पफुल होते हैं, जो कि विटामिन ए के होते हैं, जिसको हम ये भी बोल देते हैं कि जो हमारे लिवर कॉर्ड ऑयल हो गया, ये भी हमारे हेल्प करते हैं स्किन से रिलेटेड चीज़ों को सही करने में, है ना। तो ये सब कुछ था विटामिन ई के बारे में। इसके बाद में अगर विटामिन के की बात करते हैं तो विटामिन के जो है एक कोफैक्टर है, कोफैक्टर है एंजाइम का, कैटलिस्ट की तरह काम करता है प्रोथ्रोम्बिन, जिसको हम मतलब ब्लड के अंदर जो कोएगुलेशन प्रोसेस होती है ना तो उसके अंदर जो है हेल्प करता है प्रोथ्रोम्बिन बनाने में। और ये जो हमारे दो तरीके के होते हैं, विटामिन के वन की बात करें तो फाइलोक्विनॉन बोलते हैं। विटामिन के टू की बात करें तो मैनाक्विनॉन बोलते हैं। जो विटामिन ए है वो मेनली हमारा फ्रेश और डार्क ग्रीन लीफ से पाया जाता है। विटामिन के टू जो है हमारा सिंथेसाइज होता है बैक्टीरिया से, जो हमारी इंटेस्टाइन के अंदर ही खुद सिंथेसाइज करते हैं। इसके साथ साथ में विटामिन के हमारा कैबेज हो गया, कॉलीफ्लावर हो गया, फिश लिवर हो गया, है ना, फ्रूट्स हो गए, इनसे भी ये मिलता है हमको। ठीक है जी। इसके साथ में ये डिस्ट्रॉय कर, जो destroy by freezing by minerals oil and rancid fats, कि अगर हम फ्रीज कर दें तो विटामिन के क्या हो जाता है, डिस्ट्रॉय हो जाता है। फंक्शन की बात करें, अगर सॉल्ट में बात करें तो मेनली ये किसमें, प्रोथ्रोम्बिन में काम आता है, है ना। प्रोथ्रोम्बिन जो है हमारा और फैक्टर सेवन, नाइन और टेन जो है लिवर के अंदर, उसके फॉर्मेशन में हेल्प करता है। मतलब लीवर का जो फैटी जो मॉलिक्यूल्स होते हैं उनको ख़त्म करने में भी कौन काम करता है, हमारा विटामिन के करता है। इसके साथ साथ में ये ब्लड कोएगुलेशन की तरह काम करता है, मतलब ब्लड को जमा करने में काम करता है। मान लो आपको कहीं चोट लग गई और उसके ऊपर खून अपने आप रुक जाता है ना, तो वो किसकी वजह से होता है, विटामिन के की वजह से। इसके साथ साथ में सिंथेसाइज करता है रिक्वायर्ड प्रोटीन को ह्यूमन बॉडी के लिए और एक्टिवेटिंग एंजाइम की तरह भी ये, मतलब कैटलिस्ट की तरह भी काम करता है। इसके बाद बात करते हैं विटामिन सी, मतलब जिसको हम क्या बोल देते हैं, एस्कॉर्बिक एसिड भी बोल देते हैं। ये वाटर सॉल्यूबल है, साथ के साथ में सबसे अनस्टेबल विटामिन है और रैपिडली क्या हो जाता है, डिस्ट्रॉय हो जाता है हाई टेम्परेचर के अंदर। ऑक्सीडेशन, डाइंग या स्टोरेज करने में ये क्या हो जाता है, इजीली डिस्ट्रॉय हो जाता है। तो विटामिन सी जो है सबसे रैपिडली क्या होने वाला है, डिस्ट्रॉय होने वाला विटामिन है, सबसे ज़्यादा अनस्टेबल विटामिन है। इसके बाद में अगर मैं इसके सोर्सेज की बात करूँ तो ये मेनली हमारा जितने भी हमारे खट्टे फल वगैरह होते हैं ना, उनके अंदर पाया जाता है। तो विटामिन सी जो है पोटेंट होता है एंटीऑक्सीडेंट में और has an important role in tissue oxidation. It helps to increase the general resistance of the body to fight infection. तो ये जितने भी इन्फेक्शंस को से फाइट करने में हमारी हेल्प करता है कौन, vitamin C. Involves in absorption, mobilization, distribution and intoxication of metal ions. कि जितना भी हमारी बॉडी के अंदर टॉक्सिन्स होते हैं, जितने भी जहरीले विषाणु पदार्थ होते हैं, विषैले पदार्थ होते हैं, उनको ख़त्म करने के लिए भी कौन काम आता है, विटामिन सी। साथ के साथ में हेल्प करता है iron from plasma into tissue, कि प्लाज्मा के अंदर से आयरन को टिश्यू के अंदर ले जाने में और वहाँ से स्टोर करने में, बोन मैरो और स्प्लीन और लिवर के अंदर स्टोर करके रखने में हेल्प करता है कौन, विटामिन सी। प्रोटेक्ट करता है हमारी आइज़ को, लंग्स को ऑक्सीडाइजिंग एजेंट से, क्योंकि इसका नेचर कैसा होता है, एंटीऑक्सीडेंट की तरह। रिड्यूस करता है ऑक्सीडेशन को लो डेंसिटी वाले लिपोप्रोटीन जो होते हैं, और क्या करता है, हेल्प करता है विटामिन ए और ई बनाने में। इसके बाद में बात करते हैं मिनरल्स की, तो मिनरल्स क्या होते हैं, क्या इनका फंक्शन है, उसके बारे में बात करेंगे।
तो मिनरल्स जो है रिक्वायर होते हैं बॉडी में डिफरेंट फंक्शन करने के लिए। हर एक मिनरल का अलग अलग फंक्शन होता है। कुछ मिनरल जैसा कि आपको स्क्रीन पर दिख रहे हैं, जैसे कैल्शियम हो गया, मैग्नीशियम हो गया, सोडियम हो गया, पोटेशियम हो गया, फास्फोरस हो गया, है ना, क्लोराइड्स हो गए, क्रोमियम हो गया, कॉपर हो गया, ये सब क्या हमारे मिनरल्स हैं। पहले बात करते हैं हम कैल्शियम। तो ये लगभग पूरी बॉडी को ही ज़रूरत पड़ती है, मेनली हेल्प करती है हमारी ब्लड क्लॉटिंग में, इंट्रासेलुलर सिग्नलिंग करने में, है ना, कि सेल से सेल के अंदर जो फंक्शन, जो एक तरीके से कनेक्शन जो बनाता है वो कौन करता है, कैल्शियम, है ना, क्योंकि ये क्या करता है, चैनल्स बनाता है, है ना। इसके साथ साथ में मसल्स के कॉन्ट्रैक्शन में भी हेल्प करता है। Demand only trace amount of calcium, कि मसल कॉन्ट्रैक्शन में बहुत कम अमाउंट में कैल्शियम चाहिए होता है, लेकिन चाहिए होता है, तो ये मसल कॉन्ट्रैक्शन में भी हेल्प करता है। While large amount of it are required in bone formation, ज़्यादा अमाउंट में जो है ये बोन फॉर्मेशन में हेल्प करता है। Calcium should be include in the diet of infant, children and pregnant women in considerable amount, कि कैल्शियम के अमाउंट लगभग सभी में चाहिए होती है, चाहे वो बच्चा हो, चाहे वो इन्फेंट हो, बिल्कुल नवजात शिशु हो, चाहे हम जैसे एडल्ट हो, चाहे प्रेग्नेंट वुमेन हो, क्योंकि हड्डियाँ तो सभी की होती हैं और उनको जो रिपेयर करने में, उनके फॉर्मेशन में हेल्प करती है कैल्शियम। मेनली ये पाया जाता है दूध हो गया, योगर्ट हो गया, चीज़ हो गया, छोटी मछलियाँ हो गई, है ना, जिनके अंदर हड्डियाँ होती हैं, बीन्स हो गया, पीस, मटर हो गया, तो इन सभी चीज़ों में हमारा जो ये क्या बोलते हैं कैल्शियम पाया जाता है। इसके साथ साथ अगर मैं ब्रोकली, केल और कैबेज की बात करूँ तो उसके अंदर भी पाया जाता है। टोफू, सीरल्स और जूसेस के अंदर भी कैल्शियम होता है, है ना। तो कैल्शियम के अगर मैं फंक्शन की बात करता हूँ, पहला तो ये मिनरलाइजेशन करता है बोन्स का और टीथ का, इसके साथ साथ में रेगुलेट करता है मैनी बॉडी बायोकेमिकल प्रोसेसेस को। इसके साथ साथ में ये ब्लड क्लोटिंग को, जैसा अभी मैं बता चुका हूँ, मसल कॉन्ट्रैक्शन और रिलैक्सेशन, नर्व के फंक्शन को, ब्लड प्रेशर और इम्यून डिफेंस करने में भी, है ना, तो इन सभी चीज़ों में ये हेल्प करता है। इसके बाद बात करते हैं मैग्नीशियम। तो मैग्नीशियम लगभग हर एक टिश्यू में पाया जाता है, बोन टिश्यूज़ के अंदर भी, जिनको हम ऑस्टोसाइट्स बोलते हैं। It require in the formation of bone, protein, fatty acid and new cells. नए सेल बनाने में, फैटी एसिड बनाने में, प्रोटीन बनाने में, हड्डियां का निर्माण करने में, इन सभी चीज़ों में मैग्नीशियम का यूज़ होता है। विटामिन बी कॉम्प्लेक्स को एक्टिवेट करने में, मसल्स के रिलैक्सेशन में, ब्लड क्लोटिंग में, है ना, इन सभी में किसका यूज़ होता है, हमारे मैग्नीशियम का यूज़ होता है। मेनली जो हरी पत्तेदार सब्जियां होती हैं, सीरल्स हो गए, राइस हो गए, नट्स हो गए, ये सभी क्या, इन सभी के अंदर क्या होता है, हमारा विटामिन प्रेजेंट होता है। इसके बाद अगर मैं बात करूं आपके क्या बोलते हैं सोडियम की, तो सोडियम जो है most commonly occurring extra cellular cation है, जो कि रिक्वायर होता है मसल कॉन्ट्रैक्शन में, ट्रांसमिशन ऑफ नर्व इम्पल्स में, है ना, नर्व फाइबर के अंदर, इलेक्ट्रोलाइट बैलेंस मेंटेन करने में। नॉर्मल पर डे इंटेक जो है सोडियम क्लोराइड की वो पाँच से बीस ग्राम होनी चाहिए बॉडी के अंदर, अगर आप, आपकी बॉडी को अच्छे से वर्किंग करनी है तो।
Fish, meat, egg, milk, artificially enriched bread और सॉल्ट वगैरह के अंदर हमारा सोडियम भरपूर अमाउंट में मिलता है। ठीक है जी, नर्व इम्पल्स को हेल्प, मतलब नर्व इम्पल्स बनाने में बड़ी हेल्प करता है सोडियम, क्योंकि ये सोडियम ब्लॉकर चैनल्स बनाता है वहाँ पे। इसके साथ साथ में अगर मैं बात करता हूँ पोटेशियम की, है ना, that is के, तो पोटेशियम जो है हमारा commonly occurring intra intracellular cation है। सोडियम था हमारा एक्स्ट्रा सेल्यूलर कैटायन, मतलब सेल्स के बाहर का कैटायन, जबकि जो हमारा पोटेशियम है वो इंट्रासेल्यूलर कैटायन है। सेल्यूलर फंक्शन जैसे कि नर्व सेल्स का बनाना, प्रॉपर फंक्शन करना हार्ट और किडनी का, इन सब के लिए कौन हेल्प करता है? हमारा पोटेशियम हेल्प करता है। अब ये पोटेशियम डेली अगर हम कहें तो पाँच से सात ग्राम हमको ये चाहिए होता है, जो हमारी बॉडी के अंदर ज़रूरी है। इसके साथ में पोटेशियम अगर आपको इंक्रीज़ करना है अपनी बॉडी के अंदर तो बनाना हो गए, ग्रेप्स हो गए, बीन्स हो गए, प्रीन्स हो गया, रेजिन्स हो गए जिसको हम किशमिश बोलते हैं, मिल्क हो गया, वेजिटेबल हो गया, तो इन सभी के अंदर क्या पाया जाता है? हमारा पोटेशियम भरपूर अमाउंट में पाया जाता है। इसके बाद में हम बात करते हैं आयरन। तो आयरन प्रेजेंट होता है हमारे साइटोक्रोम्स के अंदर, मायोग्लोबिन्स के अंदर और हीमोग्लोबिन के अंदर। ये साइटोक्रोम, मायोग्लोबिन, ये सारी चीज़ें हमारी कहाँ पे पाई जाती हैं? ब्लड के अंदर पाई जाती हैं। हीमोग्लोबिन हमारा ब्लड का ऑक्सीजन कैरिंग जो है ऑर्गन है, एक तरीके से बोल सकते हैं, पार्ट बोल सकते हैं। आयरन की डिफिशियंसी होने की वजह से हमें एनीमिया हो गया है ना, ये सारी चीज़ें हो सकती हैं। अगर मैं बात करूँ फीमेल के अंदर जो सबसे ज़्यादा आयरन लूज होता है वो मेंस्ट्रुअल साइकिल के अंदर होता है, that is period, है ना। तो उस टाइम पर सबसे ज़्यादा ब्लड लॉस होता है, जिसके साथ साथ में आयरन की जो लेडीज़ को डिफिशियंसी होती है। इसके साथ साथ में प्रेग्नेंट वुमेन्स, जो हमारी ब्रेस्ट फीडिंग वुमेन्स होती है, उनमें भी आयरन की कमी होती है। अगर आयरन की भरपूर मात्रा आपको लेनी है तो उसके लिए हमें रेड मीट हो गया, ग्रीन लीफी वेजिटेबल हो गया, फोर्टिफाइड ब्रेकफास्ट सीरल हो गया, ऑस्टर्स हो गए, लीवर हो गया, एग यॉक हो गया, फिशेज हो गई, तो इन सब में आयरन भरपूर मात्रा में पाया जाता है। आयोडीन की बात करें तो आयोडीन जो है एक फॉर्मेशन, प्रोटेक्शन और फंक्शन की तरह काम करता है थायराइड हार्मोन के लिए। मिनिमम डेली रिक्वायरमेंट 140 माइक्रोग्राम होती है। वुमेन की बात करें तो ये घट करके 100 माइक्रोग्राम हो जाती है। इसके साथ साथ में ये और कहाँ कहाँ पाया जाता है? आयोडीन हमारा दूध के अंदर होता है, सौ जो टेबल सॉल्ट होता है, कॉमन सॉल्ट बोलते हैं जिसको NaCl, उसके अंदर होता है। इसके साथ साथ में सी फूड में बहुत भारी अमाउंट में आयोडीन पाया जाता है। इसके बाद आयोडीन के बाद बात करते हैं फ्लोराइड्स की। तो फ्लोराइड जो है बोन मिनरलाइजेशन में और डेंटल इनेमल फॉर्मेशन में हेल्प करता है। टूथ डिके, ऑस्टियोपोरोसिस को जो है प्रिवेंट करने में हेल्प करते हैं फ्लोराइड, कि अगर बॉडी के अंदर फ्लोराइड ज़्यादा कम हो जाए या बहुत ज़्यादा अमाउंट बढ़ जाए तो हमारे टूथ, दांत जो है वो टूट जाते हैं, है ना। ऑस्टियोपोरोसिस मतलब हड्डियों में छेद होने लगते हैं। ये अगर इनके सोर्सेज की बात करें तो कैनाइड फिश हो गया, टी हो गया, कुकड स्पिनेच मतलब जो पालक होता है उसके अंदर, चाय हो गया, है ना, कैनीड फिश हो गया, फिश की एक वो मतलब स्पीसीज है, टूथपेस्ट हो गया, इन सब के अंदर फ्लोराइड मिलता है। जिंक की बात करें तो it required for growth and for fertility maintenance. It aids in the treatment of acne, athlete foot, brittle nails, common cold and minor injuries. It daily requirement for an adult ranges between पाँच से दस milligram. Dairy product, meat, fish, pulses, whole grain, cereals, इन सभी के अंदर हमारा जिंक पाया जाता है। सेलेनियम की बात करते हैं तो it promotes normal growth and development. It also required for proper immunation function. Cereals, Brazil nuts, fish, red meat, egg और चीज़ के अंदर बहुत ही भारी अमाउंट में हमारा सेलेनियम पाया जाता है। इसके बाद में अगर मैं बात करूं क्लोराइड की, तो ये नॉर्मल बॉडी के अंदर इलेक्ट्रोलाइट बैलेंस को क्या करता है, मेंटेन रखता है। क्रोमियम की बात करें तो इंसुलिन के साथ वर्क करता है और रिक्वायर होता है एनर्जी रिलीज करने के लिए ग्लूकोज के अंदर से। कॉपर की बात करते हैं तो कॉपर नेसेसरी होता है एब्जॉर्प्शन के लिए और use of iron in the formation of haemoglobin. तो हीमोग्लोबिन के अंदर आयरन के यूज को और एब्जॉर्प्शन को बनाए रखने के लिए किसका यूज होता है, हमारे कॉपर का यूज होता है। इसके बाद बात करते हैं कि balance diet क्या होती है। तो a diet is defined as one which contain a variety of food in such quantities and proportion that the need of energy, amino acid, vitamins, minerals, food, fat, carbohydrate and other nutrients in adequately amount for maintaining health, vitality and general wellbeing. मतलब अगर मैं छोटी सी बात इसकी बताऊं तो जो balance diet होती है, संतुलित आहार जो होता है, वो वो आहार है जिसके अंदर हम जितने भी हमने ये अमाइनो एसिड वगैरह ये सारी चीज़ें पढ़ी, ये सारी चीज़ें एक एडिक्वेट अमाउंट में प्रेजेंट हो, तो उस डाइट को हम बोल देते हैं balance diet. ये क्या करती है, it makes small provisions for extra nutrient to withstand short duration of leanness. A balanced diet is accepted by the means to safeguard a population from nutritional deficiencies. मतलब balance diet हमारी हेल्प करती है कम अमाउंट में हमारे बॉडी के अंदर न्यूट्रिएंट्स को स्टोर रखने में। दूसरा, जो पॉपुलेशन जो न्यूट्रिशनल डिफिशियंसी से जो है हमारी त्रस्त है, मतलब एक तरीके से ग्रस्त है, उसको बचाने में भी हेल्प करती है कौन, एक balance diet. तो balance diet की अगर मैं एक और डेफिनेशन दूं तो वो हो सकती है कि एक डाइट जो कि प्रॉपर प्रोपोर्शन हो, जिसके अंदर fat, carbohydrate, protein, vitamins, minerals और जितने भी नेसेसरी हमारे जो न्यूट्रिएंट है उन सब का एक प्रॉपर क्या हो, प्रोपोर्शन हो, तो उसको हम बोल देते हैं balance diet. तो it is important, यह इंपॉर्टेंट है क्योंकि बॉडी ऑर्गन टिश्यू को एक प्रॉपर nutrition की ज़रूरत पड़ती है, मतलब एक प्रॉपर न्यूट्रिएंट्स की ज़रूरत पड़ती है। बिना न्यूट्रिएंट के वो अच्छे से काम नहीं कर सकते हैं और हमारी बॉडी को क्या कॉज हो सकता है उसकी वजह से disease, इन्फेक्शन, फैटीग और पुअर परफॉर्मेंस, कि भाई अगर आपको पूरा nutrition नहीं मिलता तो आपकी बॉडी अपना हंड्रेड परसेंट नहीं दे पाती है। और यही अगर मैं बच्चों के बात बात करूँ तो जिनको पुअर डाइट मिलती है बच्चों को, उनको सबसे ज़्यादा रिस्क रहता है उसकी बॉडी की ग्रोथ और डेवलपमेंट का, है ना। अगर मैं balance diet के अंदर कंपोजिशन की बात करूँ, जैसे सीरल्स हो गया, वीट राइस वगैरह हो गया, तो डेली की एक डाइट की बात कर रहा हूँ चालीस ग्राम चाहिए होता है। पल्सेस की बात करूँ तो पचास से पिचासी ग्राम चाहिए होता है। घी या ऑयल की बात करूँ तो सत्तावन ग्राम है। लीफ और वेजिटेबल की बात करूँ तो वही बढ़ करके वन वन फाइव मतलब वन हंड्रेड फिफ्टीन ग्राम हो जाता है। कुछ अदर वेजिटेबल जैसा मतलब जो पत्तियों वाली सब्जियाँ नहीं होती, जैसे छोले वगैरह हो गया, या मैं बात करूँ आलू की सब्जी वगैरह, ये सारी चीज़ हो गई, तो वो हमें चाहिए होती है लगभग नब्बे ग्राम। फ्रूट्स की बात करते हैं तो अस्सी ग्राम डेली के। मिल्क और मिल्क प्रोडक्ट की बात करते हैं तो दो सौ नब्बे ग्राम, जैसे दूध हो गया, पनीर हो गया, है ना, तो ये सब दो सौ नब्बे ग्राम। शुगर की बात करते हैं तो वो अगर आप सफ़ेद शुगर ना लेकर के जैगरी, जिसको हम गुड़ बोलते हैं, गुड़ या फिर शक्कर लेकर के सत्तर ग्राम, तो आपको ज़्यादा अच्छा रहेगा। फ़िश और मीट की बात करते हैं तो सौ से दो सौ ग्राम। पानी की बात करते हैं तो पूरे दिन के अंदर आपको दो से तीन लीटर पानी ज़रूर चाहिए होता है। और सॉल्ट या जो बाकी की चीज़ें होती है वो तो आपके टेस्ट के हिसाब से, जैसे नमक मिर्च वगैरह की अगर मैं बात करूँ तो वो आपके टेस्ट के हिसाब से होनी चाहिए। तो चलिए दोस्तों, आज का हमारा और आपका साथ इतना ही था। अब बाकी के चीज़ों के लिए आप हमारे चैनल से जुड़े रहिए ताकि हम अच्छे से अच्छे आपको सोर्सेज प्रोवाइड करा सकें, आपकी और हमारी पढ़ाई साथ के साथ चलती रहे। तो thank you so much दोस्तों, have a good day.